UTTAR PRADESH में आज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो विमर्श है, जो भारतीय जनता पार्टी का थोथा नारा है, वो ध्वस्त हो गया। इसलिए ध्वस्त हो गया कि UTTAR PRADESH में डायल हंड्रेड जो पहले हुआ करता था, जो Samajwadi party की सरकार की जो then थी कि UTTAR PRADESH के पच्चीस करोड़ जनमानस को उनके सुरक्षा हेतु पुलिस दस मिनट के अंदर पहुंचती थी, उसे पहले ही सरकार के विफल प्रयास द्वारा और सरकार के संसाधनों के अभाव में वो पहले ही हाशिए पे जा चुका है विभाग। लेकिन फिर भी उसमें उसको अब वर्तमान समय में एक सौ बारह नंबर कर दिया गया है। और जो वहां संवाद अधिकारी हैं, जो जो बेटियां फोन उठाती हैं, उन बेटियों का वेतन जो सरकार नहीं दे पा रही हो, और जब बेटियां वेतन मांग रही हैं, Samajwadi party की पूरी महिला विंग उन बेटियों के साथ पूरे रात खड़ी है। और जो अभी कल ही जो UTTAR PRADESH के एक दरोगा, एक इंस्पेक्टर ने बयान दे दिया कि अगर आप सब तो अच्छी घरों की बेटियां हैं, आपके खिलाफ मुकदमा दायर हो जाएगा, आपका भविष्य खराब होगा, वो कल धमकी दिया और आज उसको व्यवहार में UTTAR PRADESH की bjp सरकार ने कर दिया। हक मांगती हुई बेटियों को हक न दे करके इस दीपावली के पर्व के समय उनके ऊपर मुकदमा कर दिया गया। ये घोर अन्याय है। और UTTAR PRADESH की पच्चीस करोड़ जनमानस के पचास फीसदी माताएं बहनें ये देख रही हैं कि UTTAR PRADESH में yogi adityanath जी की सरकार जब बेटियां अपना हक और हकूक मांग रही हैं तो उन्हें हक हकूक देने के बजाय उनके खिलाफ मुकदमा किया जा रहा है। ये घोर अन्याय है। और ये वही सरकार है जो ये कहती है कि यत्र नारी पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता। तो उस सरकार से ये सवाल है, Samajwadi party ये सवाल करना चाहती है कि अभी बिधुना औरैया औरैया में एक बेटी के को के सौ तक को ले जाने के लिए एम्बुलेंस तक नहीं है, आपको बेटियों को देने के लिए पैसे नहीं है, आपको बेटियों के वेतन देने की आ, सरकार में कुवत नहीं है, तो फिर ये UTTAR PRADESH की बेटियां कैसे बचेंगी? उन बेटियों के खिलाफ हो रहे अनवरत अन्याय के आप समर्थक लग रहे हैं। कहीं से ऐसा नहीं लग रहा है कि UTTAR PRADESH की सरकार बे, बेटियों के खिलाफ हो रहे अपराध के खिलाफ है।